आप देख रहे हैं News9 भारत रखे आपको सब से आगे नमस्कार आप देख रहे हैं News9 भारत मैं हूँ आपके साथ अंजली चले रुख करते हैं खबरों की और आजमगल की रहुनापार पुलिस ने फर्जी वाले मामले में वार्षित कासी गोमती बैंक के वरिष्ट प्रबंदक व साहयत प्रबंदक को गिरपतार कर लिया इनके उपर कुट्रचीत दस्तावेश दयार कर फजी तरीके से आवेदक के खाते पर लोज सुक्रित करने का आरूप है पीडित की याजक्यापर कोड के आदेश पर इनके खिलाब पुलिस ने मुकजमा दर्ज किया था रामिल बैंक रावनापार प्रबंदक फेल अपसर और एक अग्याद सहीत पाच लोगों के खिलाब साथ माच को मुकडमा दर्ज किया गया विवेचना की करम में कासी गोमती सयूद ग्रामिल बैंक रावनापार के साहियक प्रबंदक जय परकाश सिंवaal उत्र बेजराश सिंग इवासी ग्राम करकीया रोस्तम सरायन ठाना रौनापार जनपत आजमगल वरिश्ट प्रवंदक स्याम नारायन राम पुत्र स्वरगिया बदरी राम निवासि ग्राम कोलपांडे रमायन मार्केट ठाना कोटवारी जनपत आजमगल मुल पता ग्राम भोर्रा मक्बूल पूर्थ थाना कंद्रापूर जर्पत आर्जम्गल का नाम प्रकास में आया मुक्रबिर के सुच्रापर एक नवंबर की दोपहर करीव 11 बच कर 40 मिनट पर पुलिस ने जय प्रकास सिंग उत्र बिर्जाज सिंग स्याम नरायन राम उत्र स्वर्गिय बद्री राम को गिर्पतार कर लिया थाना रौनापार पर कूट रचित दस्तावेजों के अधार पर एक लाग नब्य हजार का फर्जी लोन पास कराने के लिए आविदक के खाते से वरिष्ट प्रवंदक शाम नरायन राम वसाहिप प्रवंदक जय प्रकास सिंग की गिर्फतारी की गई है ये मुकदमा पहले थाना रौनापार पर कायन किया गया था मुकदमा पराज संक्या 63-22 धारा 412-420-466-468-471 विवेशना के दौरान साक्ष संक्लित किया गया वह ये दौनों लोग उसमें दोशी पाने के उपरांत इन लोग की गिर्फतारी करी गई है जैप प्रकाश सिंग पर दो मुकदमें पहले से पंजग्रित हैं एक ब्रश्टाचार निवारन अदिनियम का और दूसरा 420 का एक मुकदमा पहले से कायन है ये तीसरा मुकदमा उसके किलाफ कायन के जा रहा है शीगरी इन दोर अभिक्त को रिमांडियत को नियाले प्रस्तित किया जाएगा अभी के लिए फिलाल इतना ही काफी बने रहे हमाई साथ छोटी से बड़ी ख़बर जानने के लिए नियूज नाइन भारत पर अब चाहूंगे जाज़त नमस्कार